नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel Wealth Saga. जो 1 August 2024 अगस्त के महीने का पहला ट्रेडिंग सेशन, लेकिन अगस्त की सीरीज़ पहले से ही स्टार्ट हो चुकी है। फिलहाल दोस्तों ये जो आपको फिगर और ये डेटा दिखाई पड़ रहा है ये कल रात का है। I just purposefully kept this here क्योंकि कल के दिन यूएस फेड की मीटिंग के आउटकम थे जहां पर इंटरेस्ट रेट्स को चेंज नहीं किया गया है। अब चूंकि इंटरेस्ट रेट्स को चेंज नहीं किया गया और सितंबर के लिए कुछ भी नेगेटिव नहीं बोला गया है, तो market cheered up. In fact US markets को अगर आप देखें तो ढाई परसेंट की तेज़ी दिखाई पड़ रही थी। लेकिन आज मॉर्निंग में आपको हैंगसेंग और एशियन मार्केट्स में थोड़ा सा प्रेशर दिखाई पड़ रहा है, लेकिन अपना गिफ्ट Nifty अभी भी पॉजिटिव ही ट्रेड करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। दोस्तों कल के दिन के बारे में बात करें तो Nifty 50 में you know अपने 25,000 के रेजिस्टेंस पर फिर से रेजिस्टेंस फेस किया, क्लोजिंग हुई 93 points plus. In fact Nifty bank के बारे में बात करें तो Nifty बैंक ने भी 54 पॉइंट्स की तेज़ी दिखाने के बाद कोशिश यही करी कि पॉजिटिव नोट पे क्लोज हो। अल्टीमेटली दोनों के इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंसेस क्या हैं उनको हम लोगों ने कल शाम को डिस्कस किया था, आगे फिर से एक बार कवर कर लेंगे। कल के आ, कुछ stocks जिसमें कि अच्छी खासी तेज़ी दिखाई पड़ रही थी उसमें थे ग्रैन्यूल्स इंडिया, जो कि अपना राउंडिंग बॉटम पैटर्न को कंप्लीट कर चुका है। Stock was up 7%। इसके अलावा Tata communication was 4.5%, Trent S R F were the other top gainers. दोस्तों कल के दिन ही हमने आपसे डिस्कस किया था कि आपको केमिकल सेक्टर के stocks पे आपको नज़र रखनी चाहिए। कल you know I hope you remember. So अगर आप देखें तो टॉप फोर में से top two stocks were the chemical stocks, बाकी सारे केमिकल stocks में भी तेज़ी दिखाई पड़ रही थी। अगर आप देखेंगे प्राइमा फेसी आपको दिखाई पड़ेगा। India Mart was six and half percent down, Birla Soft was four and half percent down, Indus Tower was three percent down, JK Cement was two percent down. अब ये मत पूछना कि ये क्यों गिर रहे हैं। इंडिया इंडिया मार्ट अच्छे रिजल्ट्स पोस्ट करने के बाद भी साढ़े छः परसेंट की प्रॉफिट बुकिंग का शिकार हो चुका है। इसके अलावा दोस्तों बात करें कमोडिटी सेक्शन की, so gold around 69,000 and silver around 83,600 पे ट्रेड करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। गोल्ड 68,000 के लेवल से 1000 पॉइंट्स ऊपर जा चुका है। कल के दिन क्रूड में भी आपको तेज़ी थी और दोस्तों मैंने आपको बताया था कि लेबनान का जो ये इशू चल रहा है और इसराइल के साथ जो इशू चल रहा है, ये सारा का सारा सिर्फ एक ही एम है। बेसिकली मिडिल ईस्ट कंट्रीज़ का ये सब चीज़ें करके लोगों को, अपने ही लोगों को परेशान करके ultimately their aim agenda is you know only one, which I discuss with you yesterday itself. USD INR के बारे में बात करें तो इंडियन रूपी के अगेंस्ट थोड़ी सी वीकनेस दिखाई पड़ रही थी। इसको वीकनेस बोलेंगे कि क्या बोलेंगे I can't say, but Indian rupee was looking slightly stronger against US dollar, against euro, against Great Britain pound. बात करें दोस्तों आज के इंपॉर्टेंट लेवल्स की, सो Nifty 50 के लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस 25,000 ही बना हुआ है।
अब ये आज टूटेगा कि कल आई के not comment, लेकिन 25,000 के लेवल्स के टूटते ही आपको यहाँ पर, ओहो this is not 24, this is 25, दो सौ ढाई सौ पॉइंट्स की अपसाइड की एक्सपेक्टेशन डेफिनेटली रखनी चाहिए बेस्ड ऑन पिवट पॉइंट्स। नीचे के लेवल पे 24,850 is an important support level, breach करता है तो डेढ़ सौ पॉइंट्स की डाउन साइड आपको दिखाई पड़ सकती है। Nifty बैंक के बारे में बात करें, कल के दिन 54 पॉइंट्स की तेज़ी थी, क्लोजिंग हुई 51,500 के ऊपर। अब इंपॉर्टेंट लेवल है 51,650, ब्रीच करता है 300 पॉइंट्स मिलते हुए दिखाई पड़ सकते हैं, primarily because of short covering, जो कि 51,500 के लेवल से ही पॉसिबल है अगर उसके ऊपर, अ, मार्केट मूव करना शुरू करती है तो। नीचे के लेवल पे 51,400 इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, ब्रीच करता है, you can get 150 levels. So these are the important levels, important levels where you should be focusing your, uh, attention. Uh, इसके अलावा एफ आई एस ने कल के दिन सेलिंग करी थी 3462 करोड़ की, डी आई एस की तरफ से बाइंग थी डबल थ्री डबल सिक्स करोड़ की। तो बेसिकली एफ आई एस की सेलिंग को डी आई एस, uh, एब्जॉर्ब करने की कोशिश कर रहे हैं। और ये पैसा किसका है जिससे एब्जॉर्ब किया जा रहा है? आपको और मेरा, जो कि एस आई पी के फॉर्म में मार्केट में जा रहा है। And D I S have all the money in the world to pump the markets. अच्छे रिजल्ट्स के बारे में बात रहे हैं, कल के दिन एस्टर, अ, डी एम के रिजल्ट्स अच्छे थे, प्रॉफिट 80% जंप किया था। एम एंड एम के रिजल्ट्स अच्छे थे, Maruti results are good, in fact Maruti का चार्ट भी काफ़ी पॉजिटिव लग रहा था। Coal India results are good, Mankind के रिजल्ट्स भी अच्छे थे, तो मैनकाइंड के बारे में हम लोगों ने कल शाम को चार्ट भी स्टडी किया था। फंड रेजिंग की न्यूज़ दोस्तों, अ, एन टी पी सी और एम एंड एम फिनिक्स में है। बोनस की न्यूज़ है, अ, फिनिक्स मिल्स में, जिसमें कि हर एक शेयर पे आपको एक एक्स्ट्रा शेयर मिलेगा, लेकिन ये शेयर दान में नहीं मिलेगा, आपका जो शेयर का प्राइस है वो 50% हाफ हो जाएगा। तो बेसिकली आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो सेम ही रहेगा, बस नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ जाएंगे। ओ एन जी सी और रिलायंस में नज़र रखिए, गवर्नमेंट ने विंडफॉल गेन टैक्सेस को रिड्यूस किया है। अब दोस्तों ये एक, अ, अ, रूटीन, अ, मैटर हो गया है कि भाई विंडफॉल गेन टैक्सेस को बढ़ा देना, घटा देना based on the crude prices, जिससे कि गवर्नमेंट को नुकसान नहीं होना चाहिए। यही रीज़न है दोस्तों कि ऑयल मार्केटिंग कंपनी सर्वाइव कर पा रही हैं। तो overall, uh, positive news for Reliance and O N G C. Maestro Electronics दोस्तों ये कंपनी में पहली बार, अ, मेरे रडार पे आई है। इसको 178 ई सी जी मशीन्स का ऑर्डर मिला है from D G A F M S. अब ये संस्था, अ, जो डिफेंस फोर्सेस हैं उनकी मेडिकल सर्विसेज को केटर फॉर करती है। तो 178 E C G machines defence forces, forces को प्रोवाइड करना इज़ अ प्रेस्टिजियस ऑर्डर। मेरे हिसाब से दोस्तों यहाँ से, आ, मुझे इन stocks को स्टडी करना चाहिए and you must study this stock as well. Banking stocks के बारे में बात करें तो यूएस फेड ने लेंडिंग रेट्स को अनचेंज रखा है। अब दोस्तों बैंकों की कमाई कब होती है? बैंकों की कमाई होती है जब इंटरेस्ट रेट ऊपर या नीचे जाएं। अगर इंटरेस्ट रेट ऊपर जाते हैं, भागते हैं, तो उनका अच्छा खासा इंटरेस्ट बनना शुरू करता है, मार्जिन्स बढ़ते हैं। जब इंटरेस्ट रेट कम होते हैं तो क्या करते हैं वो एफडी के रेट तो फटाफट फटाफट गिरा देते हैं, लेकिन अपने इंटरेस्ट रेट्स को कम नहीं करते। तो उससे क्या है, वहाँ पर भी उनका मार्जिन बढ़ जाता है। तो अब इंटरेस्ट रेट्स अगर अनचेंज हैं तो that's not a very great news, but हाँ ऐसा एक्सपेक्टेड है कि आने वाले समय में बहुत ही जल्दी इंटरेस्ट रेट्स कम हो सकते हैं, क्योंकि इन्फ्लेशन काबू आ चुका है। सीगल आईपीओ आज के दिन ओपन हो रहा है, keep an eye there. Poor results के बारे में बात करें, ज़्यादा नेगेटिव रिजल्ट्स थे नहीं, but Relaxo, B H E L, Adani power, team lease की आर बी एल के रिजल्ट्स पुअर थे। बीकाजी के प्रमोटर्स ने कल के दिन 3 लाख शेयर्स सेल किए हैं, लेकिन ये नेगेटिव न्यूज़ नहीं है, क्योंकि उनका जो शेयर होल्डिंग पैटर्न था वो उसके हिसाब से 75% से ज़्यादा के शेयर प्रमोटर्स के पास में थे। तो एज पर दी रूल्स 75% से नीचे होने चाहिए प्रमोटर की शेयर होल्डिंग, तो उसको, उसको प्रमोटर शेयर होल्डिंग को नॉर्म्स में लाने के लिए उन्होंने 3 लाख शेयर सेल किए हैं और अभी जो उनकी होल्डिंग है 75% से नीचे हो चुकी है। दो stock बैन में है, इंडिया सीमेंट, ग्रैन्यूल्स। इसके अलावा आज के दिन जो इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स आने हैं, काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट मिड कैप रिजल्ट्स आने हैं। A B capital, Adani enterprises, Alkyl Amine, Bombay dyeing, Dabur के रिजल्ट्स आने हैं। इमामी बहुत अच्छा भागा है अभी रिसेंटली, उसमें नज़र रखिए। एस्कॉर्ट्स में नज़र रखिए। जीई शिपिंग, ओहो इस पर तो नज़र रखनी पड़ेगी भाई। G H C L, H P L electric, I T C, ixigo, Kalyan jewellers, Max health, Paradeep phosphate, RailTel, Tata Motors, Tata Motors D V R and Welspun enterprises. तो कई सारे stocks हैं जिस पे कि आपकी नज़रें होनी चाहिए और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के लेवल्स पे Nifty पे नज़र रखो। अब यूएस फेड की मीट के बाद में आरबीआई की मीट आने वाली है, उस पर आरबीआई के क्या डायरेक्शन होंगे, काफ़ी सारी चीज़ें दोस्तों मार्केट में प्लान्ड हैं। Keep an eye, keep an eye, keep an eye on morning and evening updates. We'll keep you updated. And if you want to get closer to us, links are in description. Make use of that. Thank you so very much. Bye bye for now.